So hey aspirants, welcome back to our channel again. So आज हम लोग बात करने वाले हैं 9th of January 2023 के कुछ Current Affairs questions के ऊपर। So let's get start with the first question, and the first question is who inaugurated astrotourism, a sky gazing event at Delhi's India Gate on 6th of January? So right answer of first is it's B, which is Arjun Ram Meghwal. Okay, तो अर्जुन मेघवाल जो हैं इन्होंने यहाँ पे इसको इनॉग्रेट किया है और ये जो है ये हमारे कल्चरल मिनिस्टर हैं। ओके, कल्चरल स्टेट मिनिस्टर कह सकते हैं। ओके, बिकॉज स्टेट मिनिस्टर जो यूनियन मिनिस्टर होता है उससे एक स्टेप छोटा होता है। ओके, इस तो ये वही है। इसके अलावा यहाँ पे बात करें तो यहाँ पे एस्ट्रो टूरिज्म को यहाँ पे बढ़ाने के लिए म्यूजियम और लाइब्रेरी दोनों यहाँ पे ओपन किया गया है, सो that कि जो इंडिया के जो सिटीजन हैं वो यहाँ पे साइंटिफिक चीज़ों में थोड़ा सा अपना इंटरेस्ट डेवलप कर पाएँ। ओके, और साथ ही साथ जो अपना यूनिवर्स है उन सब चीज़ों के ऊपर भी यहाँ पे स्टडी कर सकें। ओके, इस पर्टिकुलर इवेंट में और साथ ही में जो यहाँ पे म्यूजियम और जो लाइब्रेरी है उन सब में यहाँ पे जितने भी एस्ट्रोनॉट्स अभी तक बाहर गए हैं आउटर स्पेस में उन सब के बारे में बताया जाएगा, एस्ट्रोनॉमी के बारे में बताया जाएगा और यहाँ पे अलग-अलग स्टोरी टेलिंग्स भी यहाँ पे की जाएंगी जिसमें हमें अलग-अलग प्लैनेट्स के ऊपर, ओरिजिनेशन के ऊपर, हर चीज़ के ऊपर यहाँ पे बताया जाएगा। ओके, और साथ में भाई बाहर का माहौल किस तरीके का है, सब कुछ प्लैनेट्स वगैरह उन सब के ऊपर यहाँ पे बताया जाएगा। ओके, साथ ही में यहाँ पे टेलीस्कोप भी रहेंगे अलग-अलग लेंसेज के, जिसके थ्रू आप अपने मून को देख सकते हो, प्लैनेट्स को देख सकते हो, उन दूसरे प्लैनेट्स के उनके मून्स को देख सकते हो। तो काफ़ी यहाँ पे अच्छा प्रोग्राम है, 3 दिन का यहाँ पे ये प्रोग्राम था और आई थिंक अब ये हो चुका है। ओके, ये कंप्लीट हो चुका है, ज़्यादा से ज़्यादा 9 तारीख यानी कि आज तक यहाँ पे रहने वाला है और फिर ये खत्म हो जाएगा। Okay, so next question is India has surpassed dash in terms of auto sales 2022 to become the third largest auto market global for third first time. Okay, so right answer of second is it's D, which is Japan. Okay, तो जापान को हमने यहाँ पे सरपास कर दिया है सबसे ज़्यादा यहाँ पे फोर व्हीलर्स जो गाड़ियाँ होती है उनको बेचने में। ओके, अभी अगर हम बात करें यहाँ पे तो इंडिया ने यहाँ पे 4.25 मिलियन यूनिट्स को यहाँ पे बेच दिया है, मतलब सेल आउट सेल कर दिया। लेकिन इसी टाइम पे जापान ने यहाँ पे 4.20 मिलियन किया, यानी कि थोड़ा सा कम तो है। ओके, तो इसलिए हम लोग यहाँ पे थर्ड लार्जेस्ट ऑटो मार्केट पूरी ग्लोबल में यहाँ पे बन चुके हैं। ओके, इस रिपोर्ट को यहाँ पे किसने रिलीज किया था? तो ये है अपना society of Indian automobile manufacturer. Okay, SIAM, society of Indian automobile manufacturer ने इस पर्टिकुलर रिपोर्ट को यहाँ पे पब्लिश किया था, या फिर कह सकते हो कि इन्होंने यहाँ पे बताया था। ओके, काफ़ी अच्छी बात है कि भाई हम लोग यहाँ पे जो ऑटोमोबाइल सेक्टर है उसमें भी काफ़ी यहाँ पे अच्छा काम कर रहे हैं। ओके, और ये हमारे लिए काफ़ी बेहतरीन है। ओके, इसके अलावा यहाँ पे देखा जाए तो भाई इंडिया में सबसे ज़्यादा किसने अभी तक मैन्युफैक्चरिंग किया है तो वो है अपना मारुति सुजुकी। ओके, तो मारुति सुजुकी जो है वो एक जॉइंट वेंचर है मारुति का और सुजुकी का। मारुति जो है वो इंडियन कंपनी है और सुजुकी जो है वो यहाँ पे जापानीज कंपनी है और इन्होंने मिल करके काफ़ी सारी गाड़ियाँ यहाँ पे बनाई हैं और मैक्सिमम लोगों के पास इन्हीं इसी कंपनी की गाड़ी होती है। ओके, काफ़ी अच्छी होती है, काफ़ी टिकाऊ होती है। इसके अलावा फिर अपना टाटा कंपनी है, इसकी भी गाड़ियाँ काफ़ी मजबूत होती हैं, काफ़ी अच्छी होती हैं। ओके, और काफ़ी अफोर्डेबल भी आती है। इंडिया में जो भी गाड़ी यहाँ पे बनती है वो मिडिल क्लास फैमिली के लिए और उससे थोड़ा सा अपर क्लास में काफ़ी मतलब अफोर्डेबल अमाउंट में गाड़ियाँ मिल जाती हैं। ओके, तो काफ़ी अच्छी बात है, हम लोग थर्ड लार्जेस्ट यहाँ पे बन चुके हैं।
So next question is who inaugurated 29 mobile veterinary units and centralized call center in Thiruvananthapuram. So right answer of third is it's a D, which is Union Minister of Hush, Animal Husbandry Purushottam Rupala ji. Okay, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट पर्सन है ये। इसके अलावा यहाँ पे 29 अलग अलग मोबाइल वेटनरीज यूनिट्स को यहाँ पे लॉन्च किया गया है, बट इसके अलावा यहाँ पे ये 50 जो 29 है इसको यहाँ पे 50 काफ़ी जल्दी यहाँ पे लॉन्च कर दिया जाएगा। साथ ही में यहाँ पे एक कॉल सेंटर भी यहाँ पे लॉन्च किया गया, साथ में यहाँ पे एक हेल्पलाइन नंबर भी दिया गया जिसकी मदद से कोई भी जानवर अगर किसी भी तरीके की परेशानी में होगा तो उसको यहाँ पे हम लोग कॉल करके बुला सकते हैं। ओके, ये जो, जो यहाँ पे मोबाइल वेटनरी यूनिट्स हैं इसके अंदर हर तरीके की डायग्नोसिस टूल्स यहाँ पे मौजूद रहेगा। जो डॉक्टर्स होंगे वो काफ़ी वेल ट्रेंड रहेंगे और साथ ही में यहाँ पे जो ट्रीटमेंट रहेगा वो बिल्कुल एकदम फर्स्ट क्लास का यहाँ पे रहने वाला है। ओके, यहाँ पे हर तरीके की जो भी प्रॉब्लम्स होगी यहाँ पे सॉल्व की जाएगी और ये जो है वो केरला के लोगों के लिए और जो केरला में जितने भी एनिमल्स हैं उनके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। स्पेशली जो फार्मर्स हैं जो अपने साथ मवेशी रखते हैं उनके लिए काफ़ी ये ज़रूरी रहने वाला है। ओके, ये जो है वो यहाँ पे डोर स्टेप डिलीवरी यहाँ पे करेगा। कोई भी मतलब आपको हॉस्पिटल जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, हॉस्पिटल आपके पास खुद आएगा। इसके ज़रिए यहाँ पे कई सारे लोगों को यहाँ पे एम्प्लॉयमेंट भी यहाँ पे मिल जाएगा। ओके, काफ़ी यहाँ पे अच्छा काम किया गया, बट इसको यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ केरला में लॉन्च करने की जगह हमें ऑल ओवर इंडिया में इसको यहाँ पे लॉन्च करना है, because सब, सबको पता है कि भाई अभी लंपी वायरस यहाँ पे आया था और उसके कारण लगभग लगभग 1 लाख गायों को मतलब मृत्यु हो गई थी उनकी, तो ऐसा वापस से नहीं आना चाहिए, तो उसके ऊपर भी काम होना चाहिए और ऑल ओवर इंडिया में इसको इस तरीके के प्रोग्राम्स को यहाँ पे लॉन्च कर देना चाहिए। ओके, सो that कि वेटनरी जो एनिमल्स हैं बेसिकली उनको भी ट्रीटमेंट किया जा सके। Okay, next question is who from India has been elected as a Secretary General of Asia Pacific Postal Union? So right answer of fourth is it's B, which is it's Vinay Prakash Sinha. Okay, तो विनय प्रकाश सिन्हा जी को यहाँ पे सेक्रेटरी जनरल यहाँ पे इलेक्शन के द्वारा यहाँ पे इनको इलेक्ट कर लिया गया है 4 सालों के लिए। ओके, इसके अलावा एशिया पैसिफिक पोस्टल यूनियन जो है ये भी एक बॉडी है और इसमें इंडिया को यहाँ पे कह सकते हो कि भाई प्रेसिडेंटशिप मिल चुकी है या फिर यहाँ पे ये होस्ट करने वाला है, काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है, याद रखिएगा। ओके, या फिर कह सकता है कि इस बार यहाँ पे हम लोग इसका लीडरशिप यहाँ पे करने वाले हैं। ओके, यहाँ पे और अगर कुछ बात करें तो यहाँ पे 32 अलग-अलग यहाँ पे कंट्रीज है या फिर कह सकते हो कि इसके मेंबर्स हैं और ये काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। ओके, जो भी यहाँ पे डिस्प्यूट रहता है उन सबको सॉल्व भी करता है, स्पेशली पोस्टल्स के मामले में, और जो पोस्टल कॉर्पोरेशन है उसको यहाँ पे बेहतरीन करके रखता है अलग-अलग कंट्रीज के बीच में। ओके, साथ ही में यहाँ पे ये ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट भी यहाँ पे प्रोवाइड करता है जिसके मदद से लोग जो हैं वो पोस्टल सर्विसेज में यहाँ पे ट्रेनिंग वगैरह लेके ले सकते हैं। और जो इसका हेडक्वार्टर जो है वो यहाँ पे बैंकॉक में है, थाईलैंड में। ओके, ये डी हो गया लेकिन इट्स बैंकॉक। ओके, बैंकॉक कहाँ पर? थाईलैंड में। ओके, इसमें और भी कई सारी चीज़ें हैं जैसे कि अपना इसका मेन गोल क्या है, तो यहाँ पे जो पोस्टल रिलेशन है जितने भी मेंबर्स हैं उन सब के बीच में यहाँ पे काफ़ी अच्छी तरीके से बना के रखना और पोस्टल सिस्टम को और यहाँ पे बेहतरीन करना और उसको अच्छा करना, इंप्रूव करके रखना। ओके, तो ये कुछ कुछ चीज़ें इसके काफ़ी इंपॉर्टेंट है, तो आप जितना भी ये इंटर गवर्नमेंटल बॉडीज़ होती हैं इसको आप लोग समझ के रखिएगा, याद करके रखिएगा। ओके, Next question is Purple Fest, first ever inclusive festival of India, start in which state from 6th January to 8th of January? So right answer of fifth is it's A, which is Goa. Okay, तो गोवा में इस पर्टिकुलर फेस्टिवल को यहाँ पे सेलिब्रेट किया गया था। देखो इस अपना जो ये पर्पल फेस्ट है इसका मेन यहाँ पे मोटिव क्या था, यहाँ पे हार्मनी मेंटेन करना, ब्रदरहुड मेंटेन करना ऑल ओवर वर्ल्ड में। इसके अलावा जो इसके अलावा जो यहाँ पे डाइवर्सिटी जो है उसको यहाँ पे प्रमोट करते रहना। ओके, जब ये सब कुछ यहाँ पे हो गया तो यहाँ पे अलग-अलग डिस्कशन भी यहाँ पे किए जाते हैं कि भाई हम लोग कैसे यहाँ पे हार्मनी, ब्रदरहुड और डाइवर्सिटी को यहाँ पे बना के रख सकते हैं। साथ ही में यहाँ पे जो आर्टिस्ट वगैरह आए थे वो अपना यहाँ पे लाइव परफॉर्मेंस किया, जैसे कि यहाँ पे कॉमेडियंस भी आए थे तो भाई स्टैंड अप कॉमेडी किया, डांसर्स आए थे उन्होंने डांस किया, और भी यहाँ पे अलग-अलग चीज़ें हुई थी। और साथ में यहाँ पे कुछ-कुछ चीज़ों को एक्सप्लोर भी किया गया, एग्जीबिशन भी यहाँ पे लगाया गया, और स्पेशली यहाँ पे जो पीडब्ल्यूडी के जो लोग होते हैं यानी कि जो फिजिकल डिसेबल्ड होते हैं उनके लिए भी ये कर किया गया था, बिकॉज सारे लोग इसमें आएंगे तभी यहाँ पे हारमोनी को हम लोग यहाँ पे मेंटेन करके रख पाएंगे। ओके, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट था और फर्स्ट टाइम यहाँ पे इसको किया गया था। तो पर्पल फेस्ट याद रखिएगा, ये क्वेश्चन आराम से पूछ देगा आपको अभी किसी भी अपकमिंग एग्जाम में। Next question is who will flag off the world longest distance cruise from Uttar Pradesh Varanasi via Bangladesh to Assam Dibrugarh? So right answer of sixth is it's a B, which is Prime Minister Narendra Modi ji. Okay, ये थोड़ा सा बेकार हो गया, नरेंद्र मोदी जी। ओके, तो यहाँ पे इन्होंने इसको फ्लैग ऑफ किया है। देखो ये जो अपना वार, ये जो अपना उत्तर प्रदेश है वहाँ पर से इस पर्टिकुलर क्रूज को यहाँ पे लॉन्च किया गया है और ये उत्तर प्रदेश से होते हुए वाराणसी जाएगा और फिर बांग्लादेश जाएगा और फिर बांग्लादेश से असम के डिब्रूगढ़ तक यहाँ पे ये जाने वाला है। ओके, काफ़ी अच्छा है भाई ऐसा क्रूज जो है जब यहाँ पे जब जब यहाँ पे किया जाएगा तो कंट्री में टूरिज्म काफ़ी यहाँ पे बढ़ जाएगा। अभी के हिसाब से इसमें पचास लोग जा सकते हैं, कोई दिक्कत इसमें नहीं है। क्रूज काफ़ी बड़ा है, क्रूज का नाम याद रखिएगा गंगा। ओके, ठीक से लिख देते हैं, G A N G A, Ganga Vilas, V I L A S. Okay, Ganga Vilas इस पर्टिकुलर क्रूज शिप का नाम है, तो आपसे क्रूज शिप का नाम ही पूछेगा। ओके, और बाकी सब चीज़ें नहीं पूछता क्योंकि वन लाइनर क्वेश्चन होते हैं तो यही पूछेगा। ओके, इसके अलावा ये एक नया टूरिज्म के लिए काफ़ी अच्छा रहने वाला है, साथ ही में मतलब बहुत बेहतरीन है। इसके, इसके आ जाने से इंडिया और बांग्लादेश के बीच में जो, जो भी कॉन्फ्लिक्ट होगा वो थोड़ा कम हो जाएगा और दोनों जगहों में प्रॉफिट रहेगा। ओके, तो काफ़ी बेहतरीन है, कोई दिक्कत इसमें नहीं है। और बांग्लादेश, वाराणसी, उत्तर प्रदेश और असम का जो रूट है वो याद रखिएगा। Okay, next question is world first palm leaf manuscript museum open in which state? So right answer of seventh is it's a B, which is Kerala. Okay, Kerala में इसको यहाँ पे ओपन किया, यहाँ के जो सीएम साहब है पिनराई विजयन, इन्होंने, इन्होंने इस चीज़ को यहाँ पे इनॉग्रेट किया था। ओके, पिनराई विजयन याद रखिएगा सीएम है यहाँ के। इसके अंदर यहाँ पे ऑडियो विजुअल टेक्नोलॉजी भी यहाँ पे लगाया गया, जिसकी मदद से आप वीडियोस भी यहाँ पे देख सकते हो कि भाई किस तरीके से प्लाम लीफ के ऊपर यहाँ पे लिखावट की जाती थी। साथ ही में अगर हम बात करें तो जिस बिल्डिंग को यहाँ पे म्यूजियम बनाया गया वो बिल्डिंग पहले रिकॉर्ड ऑफिस हुआ करता था ना 1887 में, जिसको इसको यहाँ पे बना के बनाया गया था और अब इसको यहाँ पे म्यूजियम में इसको तब्दील कर दिया गया। ओके, इसके अलावा यहाँ पे अगर हम बात करें तो इसके अंदर यहाँ पे जितने भी हिस्टोरिकल एविडेंसेस रहेंगी उसको यहाँ पे प्रिजर्व करके रखा जाएगा। ओके, साथ में जो ये पूरी की पूरी हमारी हेरिटेज भी है तो इनको प्रिजर्व करना काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इसके अंदर लाइक मैंने अभी आप लोग को बताया हिस्टोरिकल एविडेंसेस, तो इसके अंदर हिस्ट्री ऑफ राइटिंग कि भाई किस तरीके से यहाँ पर लिखावट शुरू की गई थी उसके ऊपर, यहाँ के लोग, यहाँ की ज़मीन यानी कि लैंड, साथ में यहाँ पे किस तरीके से लोग मतलब काम करते थे, जैसे कि यहाँ पे वॉर हो गया तो भाई मारा पीटी बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, हर हर काल में हुआ है, हर जगह हुआ है, तो वॉर्स के ऊपर, साथ में पीस कि भाई शांति के टाइम पे कैसा होता था, एजुकेशन के ऊपर, हेल्थ के ऊपर, इकोनॉमी के ऊपर, और भी यहाँ पे जो अपना आर्ट एंड कल्चर है उसके ऊपर सारे एविडेंस हमें यहाँ पे पाल्म लीफ मैन्यू मैन्यूस्क्रिप्ट से यहाँ पे मिल जाते हैं। ओके, तो ऐसा यहाँ पे बनाया गया तो जो कि काफ़ी अच्छी बात है, यहाँ पे लोग जाके विजिट कर सकते हैं और सब कुछ कर सकते हैं। ओके, और साथ में रिकॉर्ड्स वगैरह भी रख रख सकते हैं कि भाई कौन से टाइम पे कौन सा राजा वगैरह आया था। Okay, next question is which of the following known as the Startup India Innovation Week 2023। So right answer of eighth is it's A, which is 10th of January to 16th of January. Okay, तो 10 जनवरी से लेकर के 16 जनवरी तक यहाँ पे स्टार्टअप इंडिया इनोवेशन वीक यहाँ पे रहने वाला। ओके, हमने अभी तक जितना भी यहाँ पे सक्सेसफुली यहाँ पे जितने भी स्टार्टअप्स इंप्लीमेंट किए गए हैं, स्टार्ट किए गए हैं, उन सब के ऊपर यहाँ पे बात किया जाएगा। और जो हमने यहाँ पे स्टार्टअप इकोसिस्टम जो यहाँ पे हमने क्रिएट किया है उसको भी हम लोग यहाँ पे सेलिब्रेट करेंगे। ओके, इसके यहाँ पे प्रमोशन और ग्रोथ के ऊपर भी काफ़ी यहाँ पे बात किया जाएगा। साथ ही में जो यहाँ पे प्राइवेट फंडिंग जो इसको यहाँ पे मिलती है उसको भी यहाँ पे इंप्रूव करना है। प्राइवेट फंडिंग को आप लोग यहाँ पे इन्वेस्टमेंट भी बोल सकते हो। ओके, साथ में गवर्नमेंट खुद यहाँ पे कई सारे स्कीम्स यहाँ पे लॉन्च करती रहती है सो that कि वो जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट स्टार्टअप्स हैं उनको यहाँ पे प्रमोट कर सके। ओके, इंपॉर्टेंट स्टार्टअप जैसे यहाँ पे एजुकेशन के फील्ड में हो गया, हेल्थ के फील्ड में हो गया, इसके अलावा एग्रीकल्चर के फील्ड में हो गया, या फिर कुछ कुछ सोशल वर्किंग के फील्ड में यहाँ पे जो भी स्टार्टअप्स आते हैं उनको गवर्नमेंट जो है वो फंडिंग भी करती है, उसको आगे लेके जाती है और उनके लिए प्राइवेट इन्वेस्टमेंट्स लेके खुद से आती है कि भाई आप इनको इन्वेस्ट करके आगे बढ़ाइए। ओके, तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा इस चीज़ को। ओके, और ये शुरू अभी ही किया गया है। Next question is health minister chaired a high level meeting to eliminate Kala-azar from the country of country by which year? So right answer of ninth is it's C, which is 2023। Okay, तो 2023 में हमने मतलब चल रहा है हमारा 2023, हमने यहाँ पे मतलब बोला है, प्रतिज्ञा लिया हुआ है कि भाई कालाजार नाम के बीमारी को जिसको हम लोग इंग्लिश में ब्लैक फीवर बोलते हैं, इसको यहाँ पे पूरी तरीके से हमें एलिमिनेट कर देना है। ऑलरेडी इसके मामले में हम लोग यहाँ पे सक्सेसफुल हो चुके हैं। किस तरीके से? 633 यहाँ पे अलग अलग ब्लॉक्स को यहाँ पे आइडेंटिफाई किया गया था। Okay, B L O C K S, okay, blocks को यहाँ पे आइडेंटिफाई किया गया था, जिसमें से हमने 625 में हम लोगों ने ऑलरेडी यहाँ पे सक्सीड हमने कर लिया है, कालाजार या फिर ब्लैक फीवर को यहाँ पे कंप्लीटली एलिमिनेट कर दिया। ओके, 2021 में ही कर दिया था। लेकिन यहाँ पे कुछ 8-9 अलग अलग यहाँ पे 8-9 लिख दिया, 8 से 9 यहाँ पे ब्लॉक्स ऐसे हैं जहाँ पे ख़त्म करना थोड़ा सा प्रॉब्लमेटिक हो रहा है, पर उसको भी हमने यहाँ पे भाई कहा है कि भाई इस बार 2023 में इसको कम्प्लीटली यहाँ पर ख़त्म कर देना है। और एक और माइलस्टोन यहाँ पे हम लोग रख देंगे कि भाई हमने कालाजार यानी कि ब्लैक फीवर को भी हमने यहाँ पे पूरी तरीके से इंडिया से ख़त्म कर दिया। ओके, इसके अलावा अगर हम बात करते हैं कालाजार की, तो ये जो है वो एक पैरासाइट इन्फेक्शन से यहाँ पे ये पर्टिकुलरली बीमारी होती है। इसका जो, जो वा-, जो इसका जो पैरासाइट का नाम है वो लिस्मेनिया नाम का होता है। ओके, लिस्मेनिया, लिस्मेनिया, ओके, याद रखिएगा। और कालाजार को ना एक sand sandy fly, okay, sand fly, sand F L I E S, okay, sand fly नाम के जो मक्खियाँ होती हैं उनकी ज़रूरत पड़ती है एक जगह से दूसरी जगह पहुँचने के लिए। ओके, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। ये क्वेश्चन बायोलॉजी का भी है। Okay, next question is defence minister Rajnath Singh inaugurate Simyoi bridge in which state? So right answer of 10th is it's B which is Arunachal Pradesh. Okay, इसको यहाँ पे अरुणाचल प्रदेश में लॉन्च किया गया, लेकिन इसके अलावा यहाँ पे 27 और अलग-अलग यहाँ पे जो इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट्स हैं उनको भी यहाँ पे लॉन्च किया गया। देखो, एक तो अपना अरुणाचल प्रदेश हो गया, इसके अलावा यहाँ पे लद्दाख हो गया, सिक्किम, पंजाब, उत्तराखंड और राजस्थान, इन सब जगहों पे किया गया। बिकॉज ये जितने भी जो मैंने नाम बताया अभी आपको, लद्दाख, सिक्किम, पंजाब, उत्तराखंड, राजस्थान, ये बॉर्डर एरियाज़ है और बॉर्डर एरियाज़ में जो इंफ्रास्ट्रक्चर है उसको हमें यहाँ पे इम्प्रूव करना है। ओके, तो यहाँ पे इन सारे कंस्ट्रक्शन या फिर जितने भी इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट्स हैं इन सबको यहाँ पे बना कौन रहा है, तो वो है अपना यहाँ पे बी आर ओ। ओके, एक सेकेंड, थोड़ा सा दिक्कत हो गया। हाँ, अपना बी आर ओ यानी कि बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन जो है उन सब चीज़ों को यहाँ पे बना रहा है। अब हम बात कर लेते हैं इस ब्रिज की, तो ये एक स्टील ब्रिज है, ऑलमोस्ट पूरा यहाँ पे ये स्टील से बना हुआ है। ये ब्रिज काफ़ी यहाँ पे ये यूजफुल रहने वाला है हमारे आर्मी के पर्सनल्स के लिए और आर्मी पर्पस के लिए काफ़ी ये इंपॉर्टेंट रहेगा, काफ़ी ये स्ट्रेटेजिक लोकेशन पे भी यहाँ पे लोकेटेड है। ओके, इसके अलावा जितने भी यहाँ पे हैवी इक्विपमेंट्स होते हैं या फिर मैकेनाइज्ड व्हीकल्स होते हैं उन सबको हम लोग यहाँ पर से लेके जा सकते हैं और बहुत ही इसको स्ट्रांगली यहाँ पे बनाया गया है और काफ़ी अच्छा इसको यहाँ पे बनाया गया है। ओके, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाला है आने वाले टाइम में। Okay, next question is which city cantt railway station was awarded eat right station with 5 star rating certification by FSSAI? Right answer of 11th is it's C which is Varanasi. Okay, तो वाराणसी कैंट रेलवे स्टेशन जो है उसको यहाँ पे ईट राइट स्टेशन अवार्ड यहाँ पे मिल चुका है, 5 स्टार रेटिंग यहाँ पे मिला हुआ है, किसके द्वारा? एफ एस एस ए आई के द्वारा। Okay, food safety standard authority of India, याद रखिएगा इस चीज़ को, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा यहाँ पर जो है वो काफ़ी यहाँ पे सेफ, हाइजीन, इसके अलावा न्यूट्रिशियस फूड जो है वो यहाँ पे मिलता है। ओके, और काफ़ी यहाँ पे फ्रेश होता है और मतलब रेगुलर बेसिस पे जितनी भी चीज़ें हैं उनको यहाँ पे क्लीन की जाती है और काफ़ी यहाँ पे हाइजीन को काफ़ी मेन यहाँ पे रखा जाता है और काफ़ी अफोर्डेबल फूड भी यहाँ पे आराम से मिल जाता है। ओके, तो ऐसी, ऐसा जितने भी रेलवे स्टेशन हैं उन सबको यहाँ पे करना चाहिए। ओके, लास्ट क्वेश्चन यहाँ पे हम लोग बात कर लेते हैं, आज का काफ़ी इंपॉर्टेंट डे था इसलिए।
तो सो ट्वेल्थ क्वेश्चन नहीं है, यहाँ पे मैंने सिर्फ लिख दिया है प्रवासी भारतीय दिवस 2023। ओके, यहाँ पे ये सेवनटीन्थ एडिशन है, याद रखिएगा इस चीज़ को। और ये हम लोग क्यों यहाँ पे सेलिब्रेट करते हैं, बिकॉज महात्मा गांधी जी जो है वो 1915 में यहाँ पे साउथ अफ्रीका से इंडिया आए थे। इसका जो सेवनटीन्थ एडिशन का यहाँ पे वेन्यू कौन सा रहने वाला है, तो वो इंदौर है। इसका थीम भी याद रखिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट है बिकॉज इसका थीम पूछ देता है किसी किसी एग्जाम में। तो डिस डिस्पोर्सा reliable partners for India's progress in Amrit Kaal. Okay, Amrit Kaal के ऊपर आप लोग थोड़ा सा रिसर्च जरूर करिएगा। यहाँ पर जो अपने एनआरआई लोग हैं और जितने भी ओवरसीज सिटीजन्स हैं उसको हम लोग यहाँ पे रिकनेक्ट करते हैं इंडिया से। ओके, बिकॉज वो लोग इनडायरेक्टली काफ़ी यहाँ पे कंट्रीब्यूशन करते हैं इंडिया में और काफ़ी इंपॉर्टेंट है। ओके, और कहीं ना कहीं वो इंडिया को रिप्रेजेंट भी करते हैं बाहर की कंट्रीज में। ओके, इसको हम लोग यहाँ पे 2003 से हम लोग इसको सेलिब्रेट करते आ रहे हैं प्रवासी भारतीय दिवस। ओके, काफ़ी इंपॉर्टेंट था। This is it guys, thank you and thank you watching this video.